दोस्तों, jio financial service की बात करें, यहाँ पे बड़ी गुड न्यूज निकल के आ रही है। CRISIL रेटिंग की तरफ से jio financial service को रेटिंग दी गई है। कैसी रेटिंग है उसको समझने की कोशिश करेंगे। और जियो फाइनेंशियल जो अपने बिजनेस में अब तेजी से आगे बढ़ना शुरू हो चुका है, क्या आने वाले समय में ये स्टॉक फोर डिजिट में जा सकता है? क्या ये आने वाले समय में बजाज ग्रुप को टक्कर देगा? तो यहाँ पे कुछ बड़े पॉजिटिव ट्रिगर इसको मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिसको इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। और कंपनी क्या आने वाले समय जिस रणनीति से आगे बढ़ रही है, क्या इन्वेस्टर को बहुत बड़ा रिटर्न देने को तैयार है? आज जो बड़ी डील हुई उसमें क्या इशारा निकल के आ रहा है? क्या बड़े फंड हाउस इस लेवल पे खरीदारी कर रहे हैं या फिर यहाँ से प्रॉफिट बुक करके निकलने की कोशिश करें? इन सारी बातों को जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से। लेकिन फ्रेंड, उससे पहले अगर आप पहली बार हमारे चैनल पे आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, एक बेल आइकॉन दबा दीजिए ताकि जब भी नया वीडियो बने पहला नोटिफिकेशन आपको मिले। वीडियो पसंद आए तो लाइक से जरूर कीजिए। चलो फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैं हूँ आपका दोस्त एस बी दवे और हमारे अपने चैनल online kamai में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो सबसे पहले अगर हम बाजार की बात करें तो आज बीएसई सेंसेक्स 72,085 के स्तर पे क्लोजिंग दी है, जहाँ पे 440 पॉइंट की तेजी देखने को मिली। काफ़ी अच्छी तेजी आज बाजार में बनी है और 0.61% की तेजी थी। और इसके पीछे वजह आज एफआई और डीआई दोनों का ही रुझान बाजार को लेकर पॉजिटिव था। लेकिन आज बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में गिरावट थी। देख लो कि 10,207 के स्तर पे 0.24% की गिरावट थी। तो भले ही बाजार में शानदार तेजी बनी हो, लेकिन आज फाइनेंशियल सेक्टर ने अच्छा काम नहीं किया। अब यहाँ पे देखो कि आज एफआई ने जब सेकंड ट्रेडिंग सेशन है ये नए साल इस फरवरी महीने का काफ़ी अच्छा लग रहा है आज, क्योंकि आज कम से कम इनकी पॉजिटिव बाइंग है, भले ही कम हो लेकिन खरीदारी हुई है। तो आप देखो कि आज एफआई ने 15,476 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 15,405 करोड़ की उन्होंने बिकवाली की है। तो उनकी जो खरीदारी का आंकड़ा है वो 70 करोड़ पॉजिटिव है। कल उन्होंने 1880 करोड़ के आसपास की बिकवाली की थी, लेकिन आज उन्होंने फिर से 70 करोड़ की खरीदारी कर ली है। भले ही आंकड़ा कम हो लेकिन खरीदारी का है, ये बात थोड़ी सी बाजार के लिए ठीक है। दूसरी तरफ आज डीआई ने बाजार को फिर से संभालने की पूरी कोशिश की है। आज डीआई ने 14,097 करोड़ का नया इन्वेस्टमेंट किया, सामने 11,634 करोड़ की बिकवाली की। तो उनकी जो खरीदारी का आंकड़ा है वो 2,463 करोड़ पॉजिटिव है। तो काफ़ी अच्छी खरीदारी की और इस महीने में दो ट्रेडिंग सेशन में उन्होंने 3,335 करोड़ का अपना माल नया खरीद लिया है। अब यहाँ पे अगर हम jio financial service की बात करें, स्टॉक की शुरुआत हुई 252 पर पॉजिटिव शुरुआत हुई कल की क्लोजिंग के आसपास ही। इंट्राडे में 257 का हाई भी बना, लेकिन जो लो है वो 250 का है, यानी एक अच्छी तेजी बनी लेकिन ऊपर के लेवल से गिरावट भी हुई और इसके पीछे वजह कुछ बड़े फंड हाउस की बिकवाली। अंत में 253 के आसपास क्लोजिंग रही, जहां पे 0.57% की तेजी देखने को मिली। अब यहाँ पे गौर करने वाली बात यह है कि आज बीएसई फाइनेंशियल सर्विस में गिरावट हुई है। अगर ऐसा न होता तो यह स्टॉक में भी शानदार तेजी बन सकती है, बाकी पूरा सेक्टर ही दबाव में था।
इसकी परफॉर्मेंस देखें, पच्चीस जनवरी को स्टॉक 239 के आसपास था, जहाँ पे कोई अपडाउन देखने को नहीं मिली। उनतीस जनवरी की बात करें तो यहाँ पे स्टॉक 251 के आसपास, जहाँ पे 4.6 परसेंट की शानदार तेज़ी बनी। और अगर हम बात करें तीस जनवरी की तो क्लोजिंग 247 के आसपास, जहाँ पे 1.3 परसेंट की गिरावट हुई। और इकतीस जनवरी की बात करें, क्लोजिंग 248 के आसपास, जहाँ पे 2 परसेंट की मामूली सी तेज़ी देखने को मिली, पॉइंट टू परसेंट की तेज़ी थी। और एक फरवरी की बात करें, कल 252 के आसपास स्टॉक है, जहाँ पे 1.7 परसेंट की तेज़ी देखने को मिली और आज भी पॉजिटिव क्लोजिंग है। यानी पिछले तीन ट्रेडिंग सेशन से भले ही बड़ी तेज़ी न बने, लेकिन पॉजिटिव क्लोजिंग हो रही है। अब यहाँ पे CRISIL ने देखे तो यहाँ पे jio financial service के ऊपर रेटिंग दी है। तो यहाँ पे देखिए जो इनका long term bank loan facility है उसके ऊपर CRISIL ने ट्रिपल ए की रेटिंग दी है और जो आउटलुक है उसको स्टेबल रखा है। इसके अलावा जो कमर्शियल पेपर की रेटिंग है उसकी तरफ से CRISIL ने ए वन प्लस की रेटिंग दी है। तो ये जो थ्री थाउजेंड करोड़ का जो लॉन्ग टर्म लोन है बैंक का, उसके ऊपर CRISIL की तरफ से ट्रिपल ए स्टेबल की रेटिंग मिली है और दो हज़ार करोड़ की जो कमर्शियल पेपर है उसके ऊपर ए वन प्लस की रेटिंग दी गई है CRISIL की तरफ से। तो बहुत ही शानदार रेटिंग दिया CRISIL ने। एक तरह से CRISIL ने पूरा भरोसा जताया इस समय jio financial service के ऊपर और इसके पीछे वजह इसका बैक आप देखें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज बहुत मजबूत कंपनी है और उसकी वजह से यहाँ पे किसी प्रकार की कोई कंपनी को प्रॉब्लम की संभावना नहीं दिखाई दे रही है। तो ये जो CRISIL की तरफ से जो रेटिंग दी गई है ये साबित करती है कि बहुत ही ज़्यादा इसका जो हेल्दी कैपिटल स्ट्रक्चर है और लिक्विडिटी की कोई प्रॉब्लम नहीं है। हर तरह से देखें तो मजबूत है, शेयर होल्डिंग पैटर्न में प्रमोटर की स्थिति मजबूत है और ये सारी बातें देख के और आने वाले समय में जो भी फंड है वो आराम से वो रेज भी कर सकते हैं और जो पुराना जो कर्ज है उसको समय पे चुका भी सकते हैं। ये सारी बातें हैं जो एक मजबूती प्रदान करती है कंपनी को और इसी वजह से इसको ट्रिपल ए प्लस की रेटिंग दी गई है। अब यहाँ अब कंपनी की सेहत की बात करें तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले अगर हम टोटल एसेट की बात करें तो दिसंबर इकतीस 2023 और नाइन मंथ फाइनेंशियल 2024 की बात करें, टोटल जो एसेट है वो one lakh twenty nine thousand seven hundred one crore के आसपास रहा। और इकतीस मार्च 2023 की बात करें तो ये देख लो कि one lakh fourteen thousand nine hundred thirty crore के आसपास था, तो इसमें काफ़ी अच्छी वृद्धि दिखाई देगी। अब टोटल इनकम की बात करें तो इस बार दिसंबर इकतीस 2023 में one thousand four hundred thirty seven crore के आसपास रहा, जबकि इकतीस मार्च 2023 में ये फोर्टी फाइव करोड़ के आसपास था। अब इसके अलावा प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो देख सकते हो इस बार one thousand two hundred ninety four crore के आसपास नाइन्थ मंथ का, जबकि पिछले क्वार्टर की बात यानी इकतीस मार्च 2023 की बात करें ये मात्र थर्टी वन करोड़ के आसपास था। तो काफ़ी अच्छे उत्साहवर्धक आंकड़े। इसके अलावा यहाँ पे अगर हम बात करें रिटर्न ऑन एसेट तो 1.4 है इस बार, जो काफ़ी अच्छा परसेंटेज आपको दिखाई देगा। सबसे कंपनी तो आपको jio financial service दिखाई, जो रिलायंस स्ट्रेटेजिक इन्वेस्टमेंट का नाम बदला गया है, ये इसकी पेरेंट कंपनी है रिलायंस की। इसके बाद आपको जियो फाइनेंशियल लिमिटेड यानी जो रिलायंस रिटेल के बाद में ये जो बदली गई कंपनी है, ये इसकी सब्सिडीज कंपनी है। और जियो पेमेंट सॉल्यूशन जो रिलायंस पेमेंट सॉल्यूशन के नाम से पहले जाने जाती थी, यह भी इसकी एक सब्सिडीज कंपनी है। इसके अलावा जियो इंश्योरेंस ब्रोकिंग लिमिटेड, जो पहले रिलायंस रिटेल इंश्योरेंस के नाम से जाने जाती थी, यह भी इसकी एक सब्सिडीज कंपनी है। इसके अलावा Reliance Industries Investment and Holdings Limited, यह भी इसकी सब्सिडीज कंपनी है। Jio Information Aggregator Service Limited, यह भी सब्सिडीज कंपनी है। इसके अलावा Jio Infrastructure Management Service Limited, ये भी एक सब्सिडीज कंपनी है। और जियो पेमेंट बैंक, तो यह भी एक जॉइंट वेंचर्स है, जिसमें आप देखें तो दूसरी एक कंपनी के साथ में आप जॉइंट वेंचर्स दिखाई देगा। इसके अलावा Reliance Service and Holding Limited, यह एक एसोसिएट कंपनी है। और पेट्रोलियम ट्रस्ट, यह एसोसिएट कंपनी। तो ये इसकी सब्सिडी और एसोसिएट कंपनी है जो सब मिलकर रिलायंस जियो आपको दिखाई देगी पूरा का पूरा जियो फाइनेंशियल सर्विस का ये अलग अलग सब्सिडीज कंपनी है। तो कुल मिला के बहुत ही शानदार रेटिंग दिया CRISIL ने यहाँ पे, और ये इशारा करिए कि आने वाले समय इसमें एक ज़बरदस्त तेजी की संभावना बन ही सकती है, क्योंकि कंपनी मजबूत है फंडामेंटली। इसके अलावा देख सकते हो कि कल ही एमएफआई इंडेक्स में ये शामिल हो चुका है, अभी लार्ज कैप कंपनी बन चुकी है। तो एक फरवरी से उस इंडेक्स में ट्रेड करना शुरू हो चुका है। आने वाले समय आप देख ही सकते हो कि बहुत सारे जो म्यूचुअल फंड्स है जो लार्ज कैप में इन्वेस्टमेंट करते हैं, उनका फ्रेश इन्वेस्टमेंट अब जियो फाइनेंशियल सर्विस में आना शुरू होगा और इसकी प्राइस डेफिनेटली बढ़ सकती है। तो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर के लिए बहुत अच्छा मौका है कि इस समय खरीदारी कर ले। इसको एक और ट्रिगर मिलने वाला है, तो पंद्रह फरवरी के आसपास देखे तो यह निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी इंडेक्स में शामिल हो जाएगा और इसकी प्रबल संभावना ऑलरेडी बने। इससे आप देखें तो इसमें काफ़ी बड़ा इन्वेस्टमेंट आने की संभावना बनेगी। आप ये समझ ही सकते हो करीब 66 बिलियन डॉलर का नया इन्वेस्टमेंट आ सकता है जैसे ही यह निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी इंडेक्स में शामिल होगा। तो 15 फरवरी के आसपास अनाउंसमेंट होगा और 31 मार्च से उस इंडेक्स का ये हिस्सा बनेगा। और देख सकते हो कि ये 31 जनवरी के पहले पहले इसकी कट ऑफ डेट थी, उस डेट के हिसाब से इसका मार्केट के ऑलरेडी बहुत ज़्यादा है, तो यह निफ्टी नेक्स्ट फिफ्टी इंडेक्स का हिस्सा बनेगा ही। तो आने वाले समय इसको फ्रेश इन्वेस्टमेंट और आना शुरू होगा, इसके लिए एक बड़ा ट्रिगर और साबित होगा। तो ये सारी बातें साबित करिए कि ये बहुत अच्छा मौका है, खरीदारी कर ले। आने वाले इसमें जियो फाइनेंस सर्विस आपको मालामाल कर देगा। चलते हैं कुछ बड़ी डील की तरफ। तो सुबह नौ बजकर इक्कीस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री की प्राइस से two lakh eighty eight thousand शेयरों की एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर नौ बजकर बत्तीस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से one lakh sixty five thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद ग्यारह बजकर छप्पन मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से one lakh ninety one thousand शेयरों की फिर से एक बड़ी खरीदारी हुई। फिर बारह बजकर तेईस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से two lakh ninety two thousand शेयरों की बड़ी खरीदारी और हुई। फिर एक बजकर सत्ताईस मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी टू की प्राइस से one lakh sixty seven thousand शेयरों की खरीदारी हुई। फिर एक बजकर पचपन मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी थ्री की प्राइस से one lakh sixty four thousand शेयरों की एक खरीदारी और हुई। तो फिर दो बजकर ग्यारह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से one lakh seventy one thousand शेयरों की खरीदारी और हुई। उसके बाद दो बजकर बारह मिनट पर टू हंड्रेड फिफ्टी फोर की प्राइस से one lakh fifty five thousand शेयरों की बिकवाली हुई। उसके बाद तीन बजकर उन्नीस मिनट पर 254 की प्राइस है, टू लाख एट थाउजेंड शेयरों की एक बिकवाली और हुई। तो कुछ बिकवाली जरूर हुई है, लेकिन खरीदारी काफ़ी ज़्यादा है, जो इशारा कर रही है कि आने वाले समय jio financial service कमाल कर सकता है और यह कंपनी बजाज ग्रुप को टक्कर दे सकती है, जिससे इसका बिजनेस मॉडल देख के लग रहा है कि ये वाकई में कंपनी मार्केट लीडर बन सकती है। ऐसे में कम से कम इसको पाँच से दस साल का समय दीजिए, ये आपको मालामाल कर देगा। लेकिन फ्रेंड, कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी ले लें या अपना खुद का रिसर्च करें, क्योंकि मैंने वीडियो आपके एजुकेशनल पर्पज़ के लिए ही बनाया। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर जरूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you friend.